नमस्ते दोस्तों, Neeta Vikram चैनल में आप सबका स्वागत है। आज दोस्तों, जैसा कि आप सब देख चुके हैं, हमारे सेना के प्रमुख विपिन रावत जी आज नहीं रहे हैं। अब दोस्तों, हम एक बार जान लें कि आज डेट क्या है। आज है 8 दिसंबर 2021 की तारीख। 8 जो कि वृश्चिक राशि का नंबर है। 8 नंबर की राशि वृश्चिक राशि है और इस समय पे वृश्चिक राशि में मंगल, केतु और कई सारे ग्रह एक साथ मौजूद हैं, जिसके कारण इस प्रकार के परिणाम देखने मिलते हैं। अब दोस्तों, और भी अगर हम इस युति को ध्यान से देखते हैं, क्योंकि अभी मंगल पे केतु के पूरे पूरे प्रभाव हैं, तो बताया जा रहा है कि ये एक विमान दुर्घटना है, पर हो सकता है इसमें कई छुपे हुए राज हों, क्योंकि केतु अपने आप में कई सारे राज रखने वाला ऐसा ग्रह है। 8 नंबर की राशि को गहरा गड्ढा बताया जाता है। जो लोग भी वृश्चिक राशि के जातक होंगे उन्हें पता होगा कि उनके जीवन में उन्हें अचानक बहुत सारी चीज़ें मिलती हैं। या तो अचानक दुख मिल जाता है या अचानक सुख मिल जाता है। कोई भी चीज़ वो जो चाहते हैं बस वो नहीं मिलती, जो भी चीज़ होती है वो एकदम अचानक होती है। जैसे कि आज की यह दुर्घटना हुई है जिसने पूरे भारत देश को हिला डाला है। पहले मैं हाथ जोड़ के विपिन रावत जी के लिए श्रद्धांजलि भेंट करती हूँ। ऐसा न्यूज़ चैनल में बताया जा रहा है कि उनके साथ उनकी पत्नी भी थी। एक तरह से ये उनके पूरे परिवार के लिए बहुत ही भारी दुख का समय है, पर आप सबको भी इस समय पे बहुत सतर्क रहने की ज़रूरत है। देखिए, जैसे देश की परिस्थितियाँ होती हैं, जैसा हमारा देश काल होता है, उसका पूरा पूरा असर हमारे ऊपर पड़ता है। अभी आप देख रहे हैं कि देश के सुरक्षा के सबसे बड़े अधिकारी अब इस दुनिया में नहीं रहे हैं। यानी यह सुरक्षा की दृष्टि से ये समय अगर देखा जाए तो एक चेतावनी दे रहा है। हम सबको अलग-अलग प्रकार की सुरक्षा से संबंधित जो भी चीज़ें हैं उनका ध्यान रखना चाहिए। खासतौर पे जो लोग इस समय पे यात्रा कर रहे हैं, आगे आने वाले दिनों में जैसे कि 12, 13, 14 ये विशेष तारीखें होंगी जब आपको दुर्घटनाओं के बारे में अधिक से अधिक पता पड़ सकता है।
हो सकता है कोई ऊंचे दर्जे का अभिनेता, राजनेता या और कोई भी जो इंसान बहुत ही ख्याति प्राप्त हो, वह भी इस समय में हो सकता है असमय मृत्यु को प्राप्त हो जाए। देखिए, ये दुर्घटना हमें बहुत कुछ इस समय सोचने पे मजबूर करती है, क्योंकि यह किस प्रकार का कंजक्शन है मैं आपको बता रही हूँ। केतु का इसमें बहुत बड़ा योगदान है और आपको ये बात ध्यान में रखनी चाहिए कि जो लोग इस समय पे इस दुर्घटना में शहीद हुए हैं, कितने लोग शहीद हुए हैं, पूरे हेलीकॉप्टर में कुल मिला के चौदह लोग थे, उसमें से तेरह लोग जो अब इस समय नहीं रहे हैं। इसलिए आप इन नंबरों को यदि ध्यान से देखें तो एक विशेष पैटर्न आपको दिखाई देगा, जिसमें केतु ग्रह और मंगल ग्रह के कारण बहुत ही ज़्यादा आपको परिणाम देखने मिल सकते हैं। तेरह नंबर को भी अपने आप में बहुत ज़्यादा शुभ नंबर नहीं बताया जाता है। तो आगे वाले आने वाले पूरे हफ्ते में आप में से अधिकतर लोगों को सावधान रहने की ज़रूरत है। बिना बात के एडवेंचर, बिना बात की ऐसी कोई ट्रिप जिसमें दुर्घटना की संभावना हो, मत करिए। देखिए, हमेशा बोला जाता है दुर्घटना से सतर्कता भली, सावधानी से सतर्कता भली, ऐसा कई जगह सरकार भी बोर्ड लगाती है। तो दोस्तों, हम लोग तो बहुत आम हैं। विपिन रावत जी का जो विमान था वो नाना प्रकार के उपकरणों से सुसज्जित था। ऐसा बताया जाता है कि उस विमान में एक नहीं दो दो इंजन थे। वह विमान एक उत्कृष्ट कोटि का विमान था। फिर दोस्तों, आप लोग खुद ही बहुत समझदार हैं। जो भी ज्योतिष है वो हमें आगे आने वाले समय के संबंध में विशेष सूचनाएं देता है। और आज का दिन, जैसा कि मैंने आपको बताया, 8 दिसंबर केतु ग्रह अपने परिणाम दे रहा है। आप देखिएगा आगे आने वाले दिन भी, क्योंकि जैसे जैसे केतु और मंगल के बीच की दूरी कम होगी, इस प्रकार की चीजें देखने और सुनने को मिलेंगी। कोशिश करें आप खुद ही अपने काम में थोड़ा बहुत कोई रिसर्च का काम करें, वरना ये चीज़ें आपको दुख तकलीफ ज़रूर दे सकती हैं। जो लोग इस समय पे बहुत परेशान हैं, आपको एक छोटी सी चेतावनी और मैं दे रही हूँ। अपने घर में जब आप फल काटते हैं तो उन्हें आठ की संख्या में मत काटिए, क्योंकि आप कहीं ना कहीं केतु को अपने पास बुला लेते हैं। देखिए, छोटी-छोटी बातें होती हैं जो हमें राहु केतु जैसे ग्रहों से बचा लेती हैं।
ऐसी कई बातें हैं जिन्हें आप जानना चाहते हैं, आप ग्रहों को समझना चाहते हैं और यदि आप अपने बारे में अपने सुख दुख, दुर्भाग्य और भाग्य को यदि आप समझना चाहते हैं तो Neeta Vikram चैनल पे ज़रूर जुड़िए और चैनल सब्सक्राइब करिए, जिससे देश विदेश की, आपके भाग्य की और भविष्यफल की सभी जानकारी आपको प्राप्त होती रहेगी। आज का ये वीडियो बहुत छोटा सा रहने वाला है, क्योंकि आज सिर्फ हम सबको एक सतर्कता बरतने की बहुत ज़रूरत है और सुरक्षित रहने की ज़रूरत है। देश आज जिस हालत और परिस्थिति में है, देश में हमें एकजुट रहने की ज़रूरत है। अपने देश के नेताओं का हमें अपमान नहीं करना है, वरना इससे हमारे देश का सूर्य खराब हो जाएगा और जिस देश का सूर्य खराब हो जाता है वहाँ जीवन जीने लायक नहीं बचता। ये भी एक चेतावनी है, जो लोग इस समय पे सरकार के बारे में अनर्गल बात कर रहे हैं उन्हें बचना चाहिए। ये पूरे देश की वाइब्स खराब करता है और नुकसान पहुंचाता है। और ज़्यादा राजनीति से जुड़े हुए जो भी भविष्य कथन फल हैं वो यदि आप जानना चाहते हैं तो इसी प्रकार चैनल पर जुड़े रहिए। आगे आने वाले समय में आपको सभी प्रकार की भविष्यवाणियां देखने मिलेंगी और क्या होने वाला है, कैसे होगा, कब होगा, ये भी आप जान पाएंगे। अभी के समय सभी सावधान रहें। अगला वीडियो लेके जल्दी मिलूंगी। आपकी दोस्त Neeta Vikram आप सबको नमन करती है।